तो ये वाला प्रॉब्लम देखो बच्चों, ये एक अच्छा सा प्रॉब्लम है और कई बार जेईई मेंस में पूछा गया है, तो मैं अच्छे से बताता हूँ इसको, आप अच्छे से समझ लेना। Acceleration due to gravity at the surface of earth दिया हुआ है, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है, और at the surface of moon जो है इसकी वैल्यू 4.0 है, और <clears throat> एक 60 केजी का पैसेंजर है जो goes from the earth toward the moon in a spaceship with a constant velocity से जा रहा है। Neglect all the object in the sky, मतलब नेग्लेक्ट ऑल, मतलब consider only moon and earth. Moon and earth के बारे में ही आपको सोचना है, इस दुनिया के सारे ऑब्जेक्ट को भूल जाना है। तो which part of the figure best represent the weight variation of the as a function of time, मतलब जैसे जैसे आदमी आगे बढ़ेगा तो वेट फंक्शन के टाइम में कैसे चेंज होगा, इसका ग्राफ कौन सा बेस्ट रिप्रेजेंट होगा। तो सबसे पहले ये देखो, ये अर्थ है, ठीक है ना। अगर ये अर्थ है तो इसको मैं एक सर्कल के फॉर्म में बनाता हूँ जिसको आपको ज़्यादा फील आएगा। तो ये रहा अपना अर्थ, तो ये अर्थ है, ठीक है। और अगर ये अर्थ है तो इधर एक ऑब्जेक्ट है जिसका नाम है मून, तो ये अर्थ है और ये मून है। तो अगर तुम देखोगे ये अर्थ के सेंटर से, सेंटर से नहीं, आदमी सेंटर पे थोड़ी होता है भाई, हाँ, आदमी तो ऑब्जर्वर तो यहाँ होता है, सरफेस पे होता है। तो ये ऑब्जर्वर क्या करेगा, ये ऑब्जर्वर इस सरफेस से, इस सरफेस से मून के सरफेस पे ऐसे जाएगा। तो मून के सरफेस पे जाएगा तो ये मून का सेंटर है। तो इस रास्ते में कहीं न कहीं उसके, उसके ऊपर जो फोर्स लगेगा, चलो मान लो ये ऑब्जर्वर यहाँ पर है कहीं, यहाँ से चल के यहाँ आ गया, तो ये जो डिस्टेंस है ये पूरा का पूरा, ये जो सेंट्रल डिस्टेंस है, सेंटर से डिस्टेंस होता है, तो ये सेंट्रल डिस्टेंस अगर मैं कुछ ले लेता हूँ, फॉर एग्जांपल अगर मैं ये डिस्टेंस वाई ले लेता हूँ, ये पूरा सेंट्रल डिस्टेंस वाई है, तो ये पूरा डिस्टेंस कितना, कितना ऊपर गया बंदा, एक्स, ये यहाँ से यहाँ पर है, तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, एक्स। तो इस पॉइंट पर, ओ पॉइंट पर उस ऑब्जर्वर के पास दो फोर्स लगेगा, एक फोर्स लगेगा वो जो अर्थ लगाएगी यार, एक फोर्स लगेगा जो मून लगाएगी इधर की डायरेक्शन में, और एक फोर्स लगेगा ये जो अर्थ लगाएगी इधर की डायरेक्शन में, समझ रहे हैं? तो कुल मिला के इस पे दो फोर्स लगेगा, फोर्स ऑफ द मून और फोर्स ऑफ द अर्थ। अब जब ये दोनों फोर्स कैंसिल हो जाएँगे तो उस वक्त उसका जो वेट है, वेट उस पॉइंट पे क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। और ऐसे पॉइंट को फिजिक्स में बच्चों न्यूट्रल पॉइंट बोलते हैं। न्यूट्रल पॉइंट वह पॉइंट होता है जहाँ पर नेट फोर्स क्या हो जाता है भाई, ज़ीरो आ जाता है। तो नेट फोर्स अगर ज़ीरो है तो एक जगह तो ऐसा आएगा ही आएगा। तो इस फोर्स की जो वैल्यू है, नेट फोर्स की वैल्यू तुम लिख सकते हो is equal to G mass of earth mass of the man और ये एक्स का स्क्वायर और minus G mass of the moon mass of the man upon Y minus X का स्क्वायर। भाई ये वाली डिस्टेंस कितनी हो जाएगी बोलो, ये वाली डिस्टेंस हो जाएगी y माइनस एक्स, पूरा y ले लिए थे। तो जहाँ कहीं भी नेट फोर्स, ये फोर्स कहीं ना कहीं ये फोर्स जीरो होगा, तो जब ये फोर्स जीरो होगा एक पॉइंट पे तो उसका जो वेट है, वेट विल जीरो, तो वेट विल जीरो, और ऐसे पॉइंट को हम न्यूट्रल पॉइंट बोलते हैं। मतलब एक जगह जो है वेटलेसनेस आएगा यार, ठीक है। बहुत बार जेईई मेंस में क्वेश्चन पूछा गया है। साथ साथ जब आप दूर जाओगे तो उसकी वेट की वैल्यू धीरे धीरे कम होगी बच्चों, तो वेट की वैल्यू धीरे धीरे कम होगी, बढ़ेगी नहीं यार, ठीक है। तो ये तो ग्राफ बिल्कुल गलत है, फर्स्ट वाला तो गलत है, ठीक है ना। सेकेंड वाला क्या है भाई, सेकेंड वाला ग्राफ डिक्रीज तो हुआ पर कहीं पे जीरो तो नहीं हुआ ना, वेट जीरो हुआ ही नहीं, तो ये भी गलत है। थर्ड वाला ग्राफ क्या है, डिक्रीज हुआ है, ठीक है, पर यहाँ पर आके वेट जीरो हो चुका है, ठीक है। तो ये ग्राफ बिल्कुल सही है। इसमें जो वेट है वो दो जगह है, यहाँ भी वेट जीरो हुआ है, ठीक है, उसके बाद यहाँ भी वेट जीरो हुआ है, ठीक है, जो कि पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अर्थ के सरफेस और यहाँ जाओगे तो एक ही जगह न्यूट्रल पॉइंट मिलता है। That's why the third graph is correct, this one is the सही राइट ग्राफ है।